इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Caropene Forte Soft Gelatin Capsule omega तीन fatty acid, ginseng, ginkgo biloba, lactic acid bacillus, antioxidant, आवश्यक विटामिन और खनिजों के साथ एक आहार पूरक है। यह विभिन्न पोषक तत्वों का एक उत्कृष्ट स्रोत है जो हड्डियों के स्वास्थ्य में सुधार करने, लाल रक्त कोशिका के निर्माण में सहायता करने, अनीमिया से जुड़ी बीमारियों का प्रबंधन करने, तंत्रिका तंत्र के स्वास्थ्य को बनाए रखने, मस्तिष्क और हृदय के स्वास्थ्य में सुधार करने, आंत के स्वास्थ्य का समर्थन करने और समग्र प्रतिरक्षा और कल्याण में सुधार करने में मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, पोषण संबंधी स्वास्थ्य। शरीर में विभिन्न पोषण संबंधी कमियों से निपटने में प्रभावी रूप से मदद करता है। दो, हृदय स्वास्थ्य। ओमेगा तीन फैटी एसिड ईपीए और डीएचए हृदय स्वास्थ्य में योगदान करते हैं, एक स्वस्थ हृदय प्रणाली को बढ़ावा देते हैं। तीन, मस्तिष्क कार्य। जिंकगो बिलोबा और जिनसेंग जैसे तत्व अपने संज्ञानात्मक लाभों, मस्तिष्क कार्य को बढ़ाने और मानसिक स्पष्टता के लिए जाने जाते हैं। चार, एंटीऑक्सीडेंट समर्थन। कैप्सूल में कई प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जैसे कि हरी चाय का अर्क और कैरोटीनॉयड, जो ऑक्सीडेटिव तनाव से निपटने में मदद करते हैं और एक स्वस्थ प्रतिरक्षा प्रणाली का समर्थन करते हैं। पाँच, पोषक तत्वों का अवशोषण। लैक्टिक एसिड बैसिलस पोषक तत्वों के अवशोषण में सहायता करता है और आंत के स्वास्थ्य का समर्थन करता है। छह, हड्डियों का स्वास्थ्य। विटामिन डी तीन और कैल्शियम और फास्फोरस जैसे आवश्यक खनिजों का समावेश हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाने में योगदान देता है। सात, ऊर्जा और चयापचय। बी छह और बी बारह सहित बी विटामिन ऊर्जा उत्पादन और चयापचय प्रक्रियाओं में मदद करते हैं। आठ, त्वचा और बालों का स्वास्थ्य। बायोटिन, जिंक और तांबा स्वस्थ त्वचा, बालों और नाखूनों को बढ़ावा देते हैं। नौ, प्रतिरक्षा समर्थन। विटामिन सी और अन्य एंटीऑक्सीडेंट एक मजबूत प्रतिरक्षा प्रणाली का समर्थन करते हैं। दस, रक्त स्वास्थ्य। फोलिक एसिड शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं को बढ़ावा देने में मदद करता है, जिससे अनीमिया को रोका जा सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।